दोस्तो स्वागत है आपका मेरे चैनल कॉंटिनेंटल क्रिश में और आज मैं आपको लेकर जाने वाला हूं पोलेंग के क्राकू के पास इस्थित वेल्स का सॉल्ट माइन्स सक्ष्थित तराइब टार्इए और ट्रामर पारे वाला है अवrän में ग्रांपको सॉल्ट माइन्स ट्राम के ज्याहिए थांपको आपको तरेप्नाप माइन्स दोस्तों तो अभी हम फाइनली पहुच चुके हैं पोलेंग की बहुत ही इंपॉर्टेंट बहुत ही महारकोफूर टूरिस्स डेस्टिनेशन जो की है वेल्स का सॉल्ट माइड पैंडिमिक टाइम चल रहा है तो सबसे पहले हमें हैंड सैनिटाइज करने होंगे एंड हमारा बोली तेमपरेचर चैक भी होगा लगा तो लट्स गोट तो बोली तेमपरेचर चैक हो चुका है और वी अवगोट अंट्री अग्ट पार्ड टीकेट लेड़ी है और टिकेट एक टिकेट की प्राइज है 93 जलोटी और अगर हम इंडियन रुपीज की बाद करें तो इस टिकेट की प्राइज है एप्रोक्सिमेटी 2,000 इंडियन रुपीज 2,000 इंडियन रुपीज पर वन टिकेट उस बीडिफुल सौल्ट माइज वियल्स का सौल्ट माइज को सन 1978 में यूनिस को वर्ल्ड हैरिटेज की लिस्ट में शामिल किया गया यह जो साइट है यह क्राको से 45 मिनिट की जर्नी पे है यू विल गेट पबलिक ट्रांसपोर्ट वेरी मच इजी ली फ्रॉम क्राको यह पूरी सौल्ट माइज काफी गहराई में है यहाँ पे तेरवी शतादी से सौल्ट निकाला जा रहा है और 1996 में इसको इनोंने डिसकंटिन्यू किया जमीन के अदर 326 मीटर गहराई पे हम लोग जाने वाले हैं और 2400 एकर में फैली हुई यह पूरी सौल्ट माइज अंधर ही इसके चर्च है, रेस्टोरेंग है, बैंकेट हॉल भी है, काफी इंट्रेस्टिंग फैक्ट माइन में एंट्री करने के पहले आपको वेट करना होता है अपने तूर गाइड का एक वेटिंग हॉल में और हमारे तूर गाइड आ चुके हैं . dose this also the transport of sort with the rope and you can see some groups of sort with your here in this place you can see Thandroth's Hand Machine, one of the first machines here used here in laund zaptole transport वियल्स का सॉल्ट माइन की डिस्कवरी के बारे में उंगेरियन प्रिंसस की पी एक स्टोरी काफी पेमस है आएए सुनते हैं विया हैंगे यार् उन्या स्काम्न पिर्ग्य।र्थ जिया हैंगे विया एक स्टोर्व में प्राव्य कि रड़्य।र्थ घ्राव पुर्क्ष घ्क Бाईशध की रंचे गेमस्ट्टे पारे मिल्य।र्थि रड़्य।र्थर्थ और अब आप देख रहे हैं कि माइस के अंदर सॉल्ट रॉक्स को तोड़ने के लिए कैसे ब्लास्ट किया जाता था कि लाप है। बहु נ Καιल कि नहारा हैं कि ब्रॉक्स mean कि लिए खीन के इन सके लाद आपोड़ने जब आपि अखिनाखिण रहाँ वाल has been the हिए जग पुछिए जग खाला हुआ जग जगा हुआइए जगल मुछ यगर हुआ यह है इस माइन की सबसे खुबसूरत जगए जो की एक चर्च है अल इस चंदलर्स आर मेड अफ सॉल्ट में लिए एक चर्च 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 है माइन का जितना एरिया टूरिस्ट देखते हैं वह पूरी माइन के एरिया का सिर्फ वन परसेंट है अभी हम पहुँच चुके हैं इस सॉल्ट माइन के सबसे आकर्शक चैम्बर में यह वुडिन आर्किटेक्चर माइन्स को सपोर्ट तो दे ही रहा है साथ की साथ इसकी खुबसूर्ती को भी बढ़ा रहा है उपर लगे इस विशाल जूपर को 2000 से भी ज्यादा सॉल्ट प्रिस्टल्स का यूज करके बनाया गया है दोस्तों तो यहां पर एक रेस्टोरेंट भी है और मैंने ओडर की है पॉलिश वेजपियर होगी और अब हम जा रहे हैं लिफ्ट की ओर जो की हमें लेकर जाएगी 300 मीटर्स उपर लिफ्ट की है आपनाय की तक चेस्ट तक रापन ओजब करें भी ओड़ी यहां दोर्ट की आप प्रोंकट ऐसके यहां प्रिस्ट्वाज़ का बैकर चेस्ट्वाज़ केवड़न ब्सकर प्रीट सब्सक्राइब करें तो एक चोटा सा म्यूजियम टाइप का प्लेस है यह वही इंजन है जिससे माइनर्स सॉल्ट की शिपिंग करते थे और अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं सॉल्ट माइन के कंपाउंड में ही बना ड्रेजुएशन टावर यह टावर विडन वॉल्ट से बना हुआ है और इसके उपर जाकर आप वियल्ज का शहर के फूपसूरत नजारों का अनन्द ले सकते हैं सॉल्ट माइन की मेरी यात्रा अब समाप्त होती है मेरे अपकमिंग ट्रैवल ब्लॉक्स और दूसरे वीडियो को देखने के लिए प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल कॉंटिनेंटल प्रेश थैंक यू सो मच आई विल सी यू आल इन नेक्स्ट वीडियो कर दो कर दो